अस्सलाम वालेकुम। Hajj & Umrah tv में आज की ये वीडियो आपको रमी के लिए बहुत मुआविन साबित होगी और आपको इस वीडियो के मुकम्मल देखने से पता चल जाएगा कि रमी करना किस कदर मुश्किल है अगर इसमें आपने ज़रा सी भी एहतियात ना बरती। बहुत से हादसात होते हैं जिनका आपको बहुत ख्याल रखना है। देखिए किस कदर क्राउड जो है वो रमी के लिए जमरे की तरफ जा रहा है। हम इस वक्त ट्रेन से उतरे हैं और एक वीडियो मैंने बनाई है जिसमें मैंने ट्रेन से उतरने चढ़ने की भी वीडियो बनाई है, वो भी आप देख सकते हैं। इस वक्त मैं आपको अपनी इस वीडियो में रमी करने का तरीका और सही वक्त बताऊंगी कि कौन सा ऐसा सही वक्त है और क्या ऐसा तरीका अपनाया जाए कि आप रमी को बिल्कुल सही तरीके से इंतहाई नज़दीक जा कर के कर सकें। इतना शदीद रश होता है कि आप अगर रमी को सही करीब से ना करें तो आपकी जो कंकरी है वो जमरे को टच नहीं होती। याद रखिएगा, जब रमी की जो कंकरी है जमरे को टच नहीं होगी तो आपकी रमी भी नहीं होगी। लिहाजा सही वक्त का मुनासिब तअय्युन करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। इस वक्त हम लोग ट्रेन से उतरकर जमरे की तरफ जा रहे हैं और किस जगह से जाकर रमी करनी है उस चीज़ के बारे में आज आपको इस वीडियो में मुकम्मल मालूम हो जाएगा। लिहाजा इस वीडियो को कंप्लीट देखकर ही आप रमी के लिए निकलें। ये देखें, जमरा आपको दूर से नज़र आ रहा है। ये हम बहुत करीब आ चुके हैं जमरे के। ये जमरा जो है वो पहला जमरा है जहाँ पर हम रमी करेंगे। आपने हमारी मुज़दलिफ़ा की वीडियो तो देख ली होगी, अगर नहीं देखी हो तो ज़रूर एंड स्क्रीन पे देख लीजिएगा। उसमें मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से आपको रमी के लिए पत्थर जमा करने हैं। रमी के लिए पत्थर हमेशा मुज़दलिफ़ा से जमा किए जाते हैं, यही सही तरीका है। अगर आप जो है वो यहाँ से जहाँ पर रमी की जाती है यहाँ से बचे हुए पत्थर उठाएंगे तो ये जो है वो आपके लिए ठीक नहीं होगा। और ये मना फरमाया है उलमा हज़रात ने भी कि जहाँ से रमी की जा रही हो वहाँ से बचे हुए पत्थर ना उठाए जाएं। कई उलमा का ये भी ख्याल है कि ये वो पत्थर होते हैं जो ठुकराए हुए हाजियों के होते हैं, अपने लिए पत्थर मुज़दलिफ़ा से उठाकर लाए जाएं, जो कि काउंटिंग में थोड़े ज़्यादा होने चाहिए ताकि अगर कुछ पत्थर ज़ाया हो जाए तो भी आपकी रमी ना रह जाए। हम लोग मुज़दलिफ़ा से तकरीबन 10 बजे के करीब निकले थे और मिना पहुँचे तो तकरीबन 12 बज चुके थे। लिहाजा आप उस वीडियो को देखकर आप अंदाज़ा लगा लीजिए और उसमें मुकम्मल मालूमात दी गई है कि क्यों हम देर से निकले। मिना पहुंचकर कुछ ना कुछ खाना पीना ज़रूरी होता है ताकि अब जब जमरे पर जाएँ तो आप बहुत ज़्यादा वीकनेस महसूस ना करें, क्योंकि अच्छा खासा चलना होता है। लिहाजा हम 2 बजे जमरे के लिए पहुँचे। हम रमी करने के लिए जब पहुँचे तो 2 बज रहे थे।
ये जो जमरा है काफ़ी करीब आ चुका है। इसमें जो शुरू का हिस्सा है वो शुरू के हिस्से में इंतहाई क्राउड है। अगर आप इस शुरू के हिस्से में इस क्राउड में जा कर के रमी करना शुरू हो जाएंगे तो बहुत मुमकिन है कि आपको कोई हादसा पेश आ जाए, क्योंकि अक्सर लोग जो है वो शुरू के हिस्से में ही जाकर रमी करना शुरू कर देते हैं। इसलिए स्टार्ट में जो जमरे का स्टार्ट होता है, देखें यहाँ पर बिल्कुल भी खड़े रहने की भी जगह जमरे के करीब नहीं है, तो यकीनन आपके पत्थर भी जमरे पर टच नहीं होंगे। लिहाजा इस क्राउड से बहुत दूर से मैं गुजर रही हूँ। ये मेरे हाथ में इस वक्त मोबाइल है और मैं इस जमरे से काफ़ी शुरू के हिस्से में से मैं दूर से गुजर रही हूँ। दूर से आपको क्राउड नज़र आ रहा है, लेकिन मैं जब आगे की तरफ के हिस्से में जाऊँगी तो रश बिल्कुल ना होने के बराबर होगा और आप जो जमरे की वॉल है वहाँ से टच होकर आप इजीली करीब से इस जमरे का जो है वो आप इसमें कंकरियाँ डाल सकेंगे। देखिए कितना क्राउड है शुरू में, हरगिज़ इस क्राउड में ना जाएं और थोड़ा सा आगे जाएं ताकि आपको, ये जमरा बहुत बड़ा है, इसकी जो देखिए लोग यहाँ पर कंकरियाँ मार रहे हैं। देखिए आप देखें काफ़ी जगह खाली नज़र आ रही है आपको इस वॉल की, तो इस वॉल की जो जगह खाली है देखें ये आखिर में जाकर है। तो ये देखिए ये मेरा बेटा है जिसके हाथ में जो है वो बॉटल है कंकरियों की, और मेरे हस्बैंड भी हैं यहाँ पर, इनके हाथ में भी बॉटल है कंकरियों की। तो मैं अब इनसे कंकरियाँ लूँगी। और ये जगह देखें कितनी खाली है और कितना सुकून से सब लोग यहाँ पर एंड में आकर के जो है वो अपनी रमी कर रहे हैं। ये देखें कुछ लोग नीचे से उठा रहे हैं, ये बिल्कुल हरगिज़ ऐसी हरकत नहीं करनी चाहिए, ये बिल्कुल मना है। ये देखें ये शख्स छतरी जिनके हाथ में थी, ये नीचे से कंकरियाँ उठाने में लगे हुए हैं कि हम यहाँ से उठा करके कर लें, तो ये हरगिज़ हरगिज़ ये गलती ना करें। ये देखिए मेरे हस्बैंड मुझे जो है वो कंकरियाँ देंगे। ये मेरा हाथ है और ये हमारे हाथ में जो ग्रीन कलर के बेल्ट आपको नज़र आ रहे हैं, ये बेल्ट जो है वो ट्रेन की टिकट होती है जो कि हमारे हाथ में होती है। ट्रेन की वीडियो भी मेरे चैनल पे लगी हुई है, ज़रूर देख लीजिएगा, आपको बहुत जो है वो गाइड गाइडेंस मिलेगी। ये देखिए काउंट करके मुझे कंकरियाँ दे रहे हैं। ये पत्थर हमने मुज़दलिफ़ा से उठाए थे। इस वीडियो में कमेंट ज़रूर कीजिए और WhatsApp channel को हमारे जो है वो फॉलो कर लीजिए ताकि आपके कमेंट्स के जवाब वॉइस रिकॉर्डिंग में दिए जा सकें। ये देखें रमी हम कर चुके हैं और अब हम अगले जमरे की तरफ जाएंगे, क्योंकि यहाँ से आपको नज़र आ रहा है सब लोग बहुत इजीली, लेडीज़ भी जो हैं वो इजीली अपनी रमी कर रही हैं। अगर आप क्राउड में जाएंगे तो आपके ज़ख्मी होने का बहुत ख़तरा है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। और साथ में आप देखें हम एक जमरे पे कंकरियाँ मारने के बाद हम आगे की तरफ बढ़ गए हैं। आगे आपको दूसरा जमरा भी नज़र आएगा, फिर इसके बाद आपको तीसरा जमरा भी नज़र आएगा। ये जमरे एक दूसरे से कुछ फासले पर हैं, जहाँ पर से आपको गुजर कर दूसरे जमरे की तरफ जाना है। ये देखिए मेरा बेटा है, मेरे आगे आगे चल रहा है, मेरे साथ मेरे हस्बैंड हैं और हम लोग जो हैं वो रमी करते हुए आगे की तरफ जा रहे हैं। काफ़ी क्राउड होता है, आपको ज़रा भी ज़्यादा देर यहाँ पर ठहरने का ऑर्डर भी नहीं है। और याद रखिएगा यहाँ पर ये जो मेरे बेटे के पीछे बैग लटक रहा है, इससे ज़्यादा बड़ा बैग यहाँ पर लेकर आने की कोई इजाज़त नहीं होती। और इस बैग में आपका जो ज़रूरी सामान है सिर्फ वही होगा जिसमें पानी की बोतल, चप्पल की थैली, छतरी और इसके अलावा कुछ खाने पीने के लिए बिस्किट वगैरह होंगे। इसके अलावा आप हरगिज़ कुछ भी अपने साथ लेकर रमी Jamarat के लिए नहीं जा सकते, क्योंकि ये देखें शुरते खड़े हुए, अगर आपके हाथ में इससे ज़्यादा कोई बड़ा बैग होगा तो वो आपसे छीन लेंगे और फेंक देंगे। याद रखिएगा, चाहे कितना भी कीमती सामान हो वो आपसे लेकर फेंक देंगे। आप आप व्हील चेयर लेकर जा सकते हैं, अगर आपके साथ कोई बुज़ुर्ग हैं तो आप उनके लिए व्हील चेयर लेकर जा सकते हैं। देखें किसी के भी हाथ में कोई बड़ा सामान नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ये छोटा सा बैग जो कि पीछे लटक रहा है मेरे बेटे के, तो बस इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। याद रखिएगा, इन दो वीडियोस को ज़रूर देख लीजिए जो एंड स्क्रीन पे आपको नज़र आ रही हैं, आपको इससे बहुत मदद मिलेगी। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने का, लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह निगहबान।